नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से ठीक पहले कांग्रेस नेता शशि थरूर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मोदी हर चुनाव से पहले राजनीतिक एजेंडा बदल देते हैं। वे विकास और राष्ट्रीय सुरक्षा जैसे गंभीर मुद्दों पर बात नहीं करते। उन्होंने कहा कि यही नहीं, सरकार सीमा पर चीन की घुसपैठ रोक पाने में नाकाम रही। चीन ने हमारी जो जमीन छीनी वो भी मोदी वापस नहीं ला पाए। कांग्रेस वर्किंग कमेटी के मेंबर और सांसद शशि थरूर ने ये बातें तिरुवनंतपुरम में 21 जनवरी को कही। थरूर ने कहा कि मोदी ने 2014 का लोकसभा चुनाव विकास और 2019 का चुनाव राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर लड़ा था। इसी साल 2019 में पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक भी की गई थी, लेकिन आज वे न तो विकास की बात करते हैं न लोगों को उनकी समस्याओं का जिक्र करते हैं, जो नोटबंदी के बाद सामने आई। यही नहीं, वे राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर भी कोई बात नहीं करते। थरूर ने आगे कहा कि मोदी हिंदू हृदय सम्राट कहलाना पसंद करते हैं, इसमें कोई शक नहीं। ये वही प्रोपगेंडा फैलाएंगे। 22 जनवरी को वे अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन करेंगे। फरवरी में वो अबू धाबी में मंदिर का इनॉग्रेशन करेंगे। इसके बाद चुनाव की घोषणा हो जाएगी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।